हाय फ्रेंड्स, हमारे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कल की वीडियो में मैंने आपको इस कुर्ती की कटिंग बताई थी। आज की वीडियो में इसकी सिलाई करेंगे। आज हमारी क्लास का नौवां दिन है। तो देखिए, सबसे पहले यहाँ से मैं आपको ये बता देती हूँ कि जो हमारे फ्रंट आर्म होल हैं उन पे हम निशान लगा लेंगे और सेम हमें अपनी बाजू पे लगाना है, क्योंकि यहाँ से जो गड़बड़ करते हैं उन्हीं के आर्म होल में झोल आता है। जैसे कि बहुत सारी कमेंट आ रही हैं कि आर्म होल में झोल क्यों आता है, और वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। तो देखिए, हमारी जो बाजू है वो भी एकदम बराबर है, क्योंकि हमने अपने आर्म होल से डेढ़ इंच ज़्यादा लिया था। और इसमें मैं येलो कलर की कपड़े का यूज़ कर रही हूँ गला बनाते टाइम, क्योंकि बहुत सारी कमेंट ये भी आ रही हैं कि हमें गला बनाने में बहुत दिक्कत आती है। तो मैं आपको बहुत ही पतली सी पट्टी से बहुत ही फिनिशिंग के साथ गला बनाना सिखाऊंगी। तो देखिए, ये मैंने ऐसे तिरछा निशान लगाया है बंद वाली साइड से, ऐसे तिरछा निशान लगाया है मैंने, जिसमें से अब हम गले की पट्टियाँ निकालेंगे। तो ये हम दो दो इंच की पट्टियाँ निकाल रहे हैं तिरछी। ये तिरछी ही निकालें, कभी भी सीधी पट्टी ना निकालें आप। और मैं आपको ये भी सिखाऊंगी आज कि अगर आपकी कुर्ती की हाइट कम है तो आप उसकी हाइट कैसे बढ़ा सकती हैं डिज़ाइनर पाइपिंग या पट्टी लगा के। तो देखिए, ये मेरे एक साथ दो पट्टी कट जाएंगी क्योंकि ये कपड़ा डबल है, डबल फोल्ड में है। तो हम इन्हीं पट्टियों को रख के दो पट्टी और कट कर लेंगे। तो टोटल हमें चार पट्टियाँ चाहिए। तो हम यहाँ से ऐसे ही कट कर देंगे। और आप वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, क्योंकि मैंने लास्ट में आपको इसकी फिनिशिंग भी दिखाई है कि बनने के बाद में इसकी जो फिनिशिंग है वो किस तरीके से आई है। देखिए, ऐसे जोड़ोगी तो गलत होगा, इस तरीके से ये सही होगा। तो वो मैं मशीन पर जोड़ना आपको सिखा दूंगी किस तरीके से जोड़ना है। तो देखिए, अभी हम तैयारी करते हैं गले बनाने की, क्योंकि सबसे जो पहले बनाया जाता है वो कुर्ती में गला ही बनाया जाता है। अब ये हमारी कुर्ती है, तो अभी हम क्या करेंगे, इस पट्टी को जोड़ेंगे। तो जोड़ना कैसे है तो मैं फिर से आपको बताती हूँ। देखिए, अगर आप ऐसे जोड़ोगी इसको, मैं आपको भी रख के दिखा रही हूँ। देखो, आपको खुद ही गलत लग रही है ये, क्योंकि हम इसे सीधी नहीं कर सकते, ये ए शेप में हो जाएगी। लेकिन हम इस पट्टी को ऐसे कर लेंगे तो ये एकदम सीधी हो जाएगी और इसकी लंबाई बढ़ जाएगी। तो आपको ऐसे ही लगाना है। तो देखिए, ऐसे पकड़ना है और ऐसे सिल देना है इसे। तो देखिए, सिल ली है हमने पट्टी को। अब आप देख सकते हैं कि ये तिरछी पट्टी है, ये रबड़ की तरह खिंचती है जब जो तिरछी पट्टी होती है। अब इसको हम ऐसे एक सिलाई लगा देंगे डबल फोल्ड करके ऐसे, और आपको इसी तरीके से गला बनाना है। तो जैसे मैं आपको तरीका बता रही हूँ, अगर आपका कपड़ा कहीं से कम ज़्यादा हो गया है तो आप उसको पहले अच्छे से बराबर कर लें। तो देखिए, मैंने कपड़े को अच्छे से बराबर कर लिया है। अभी हम क्या करेंगे, कुर्ती को उल्टा करेंगे, क्योंकि हम इस पाइप जो पट्टी है इसको सीधी साइड पलटेंगे। आपको सेम करना है। कुर्ती को हमने देखिए उल्टी साइड को पलट लिया है। अब हम पट्टी को लगाएंगे। तो देखिए, लगाना कैसे, इस कपड़े को बिल्कुल भी नहीं खींचना है। कुर्ती के कपड़े को, जो हमारी ये पट्टी है इसको हल्का हल्का सा खींचना है, ज़्यादा नहीं खींचना, बहुत हल्का हल्का खींचना है।
तो इस कपड़ा जो कुर्ती का है उसको एग्जैक्ट ऐसे ही रहने देना है आपको, उसको बिल्कुल भी कहीं से भी नहीं खींचना है। तो देखिए हम यहाँ से इस तरीके से लगा रहे हैं। अब इसको लगाते हुए हम ऊपर तक आएंगे। अब यहाँ से देखिए घुमा देंगे इसे। मैं पूरी ही गले पे बता रही हूँ आपको, आप वीडियो को स्किप मत करना क्योंकि ये छोटी छोटी चीज़ें सीखने की हैं, बहुत काम की होती हैं आपके, जो लोग बिल्कुल नए हैं। तो देखिए यहाँ से जो एक्स्ट्रा पट्टी है उसको अभी हम कट कर देंगे, ठीक है। अभी क्या करेंगे, अभी इसमें हम छोटे छोटे कट लगाएंगे। तो अभी आपको ये गला पूरा फैला हुआ दिख रहा है, लेकिन अभी आप देखिए इसका कमाल। तो बस वीडियो में आप बने रहिएगा कि किस तरीके से सेट होके आता है बनने के बाद में। तो देखिए छोटे छोटे कट आपको इस तरीके से लगाने हैं अपनी सिलाई से अलग। ये देखिए जो आपकी ऊपर वाली सिलाई है वो नहीं कटनी चाहिए। ये देखिए छोटे छोटे कट हम इसलिए लगाते हैं ताकि जब हम इस गले को पलटें तो हमें कोई भी दिक्कत ना आए, एकदम फिनिशिंग के साथ ही पलट जाए। ऐसे छोटे छोटे लगा लेने हैं। अभी क्या करना है, अब इस पट्टी को हमें सीधी साइड को पलट के और बिल्कुल किनारे के ऊपर फिनिशिंग के साथ एक सिलाई लगानी है। लेकिन मैं आपको एक चीज़ और बता देती हूँ कि इस पट्टा पट्टी की चौड़ाई आपको ज़्यादा नहीं लेनी है, मतलब दो इंच से ज़्यादा नहीं लेनी है। दो इंच लेंगे तब ये हमारी आधा इंच की आधा इंच से थोड़ी बहुत ज़्यादा होगी, लेकिन इतनी ही लेनी है आपको। सिलाई में जाएगा थोड़ा बहुत, जब हम उसे पहले मोड़ते हैं उसमें जाता है। तो ये हमारी इतनी तैयार हो जाती है। जो हमारा पीछे का गला है वो हमारा छोटा है, उस पर भी हमें ऐसे ही लगानी है। तो आप इसकी चिंता ना करें कि आपका गला फैलेगा या कुछ होगा, बस आप इस पट्टी को पहले लगा के कंप्लीट कर लीजिए, फिर इसकी देखिए फिनिशिंग कितनी अच्छी आती है। तो आप बिना बुकरम के, बिना गले ज़्यादा कपड़े के भी ऐसे kam kapde से अपने गले को बहुत ही प्यारा सा एक लुक दे सकते हो। तो देखिए हमने सिलाई को कर लिया है कंप्लीट। अभी हम इसको सेट करेंगे। तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ इसे रख के। ये देखिए ये हो गया एकदम सेट, बहुत ही मतलब बहुत ही फिनिशिंग के साथ ही सेट हो जाता है। ये देखिए एकदम ना ही फैला है कहीं से, और ये इसकी उल्टी साइड है, ये हमारी कपड़े की उल्टी साइड है क्योंकि हमने इसे उल्टी साइड से रख के सीधी साइड को पलटा है। और फिनिशिंग भी आप देख सकती हैं, बड़ी ही अच्छी इसकी फिनिशिंग आई है, मतलब कहीं से भी ना ही पतली है ना ही मोटी है। तो आपको जो पहली बार करोगे तो थोड़ा बहुत देखिए दिक्कत आएगी ही आपको। हम ये नहीं कहते कि आप प्रॉपर सीख जाओगे एक बार में ही, लेकिन आपको प्रैक्टिस नहीं छोड़नी है, आपको बराबर प्रैक्टिस करनी है। तो सेम आपको इस पट्टी को भी सिल देना है क्योंकि अभी हम बैक पार्ट को तैयार कर रहे हैं। अगर आप प्रैक्टिस करते रहोगे घर पे तो आप बहुत जल्द सीख जाओगे, क्योंकि अगर कहीं बाहर आप क्लास लेते तो घर पे आके आप ज़रूर सीखते सिलते कुछ ना कुछ, क्योंकि वहाँ आपको पैसे देने होते तो आप अच्छे से। लेकिन अभी आप यही सोचिए कि आप कहीं पैसे ही दे रहे हो ताकि आपको ये लगे कि हमें सीखना है। तो बस अगर आपने अपने मन में ये चीज़ ठान ली तो आप बहुत जल्दी अच्छी सिलाई सीख जाओगे।
अब देखिए हमने बैक में भी सेम ऐसे ही लगा के अब इसको भी हम राइट साइड को पलट देंगे। तो देखिए बैक गला भी हमारा सेम फ्रंट के जैसा ही तैयार हो गया। अब दोनों को हम जोड़ेंगे। तो देखिए ये हमने सीधा रख लिया है और इसको भी हम इसके ऊपर सीधा रख लेंगे। उल्टी साइड से हमें दोनों की उल्टी साइड होनी चाहिए, दोनों तीरे की। अब यहाँ से हम सिलाई लगाएंगे और देखिए तीरा पे हमेशा बराबर करके ही सिलाई लगाएं, मतलब गले वाली साइड आपकी एकदम बराबर होनी चाहिए, भले ही आर्म होल वाली साइड से रह जाए लेकिन गले से दोनों साइड एकदम बराबर होनी चाहिए। तो अभी अभी देखिए, और जो बाकी क्लासों का लिंक है जो आपसे मिस हो गई हैं, जो नए लोग जुड़ रहे हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में हमने दे रखा है, आप हमारी सारी क्लास अटेंड कर सकती हैं। और जो नए लोग जुड़ रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को घंटी का बेल आइकन दबा लें, ताकि जब भी दो बजे हमारी रोज़ वीडियो आए तो उसका लिंक आपको आपको उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा। और ये देखिए तीरे को दोनों को हमें बराबर ही फोल्ड करना है। आप देख सकती हैं इसमें भी थोड़ा बहुत गड़बड़ हो जाती है तो हमारा जो गला है वो गिरने लगता है। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, पूरा लुक दिखाया है। अगर आपका जो ये आर्म होल है मुड्ढा यानी कि कहीं से छोटा बड़ा हो जाए तो उसको ऐसे बराबर कर लें। बिल्कुल हमारा बराबर है, फिर भी हम आपको दिखा रहे हैं कि देखिए अगर आपका ज़्यादा हो जाए तो उसको ऐसे बराबर कर लें गोलाई में ही। अभी हम क्या करेंगे कि अभी हम बाजू जोड़ेंगे। देखिए ये फ्रंट पार्ट है और ये भी फ्रंट पार्ट है। ये देखिए अभी क्या करना है, सेंटर से बाजू लगाना सिखाएंगे आपको। तो दोनों को हम पहले इसका भी हम सेंटर कर लेंगे, बाजू का भी। इससे क्या होता है कि हमारी बाजू एकदम बराबर है, ये चीज़ हमें पता लग जाती है और हमारा जो फ्रंट साइड का शेप है वो भी फ्रंट में ही आता है। अगर आप वो आपने वो बैक में ले दिया तो आपको बहुत दिक्कत आएगी बाजू मतलब कुर्ती को पहनने में, क्योंकि पीछे से कटाव रहेगा। तो आगे रखेंगी तो आपका जो फूलन आती है आर्म होल वाली साइड में, बहुत से बोलते हैं कि झोल आता है, वो कभी नहीं आएगा। हमने कुर्ती को दिखाया है इसे बना के। और देखिए बाजू को खींचना नहीं है, बहुत ही आराम से इसे बस आपको ढीले हाथ से लगाते हुए जाना है। ये देखिए हमारी एक साइड से बिल्कुल आधा, मतलब इसका हाफ है ये बाजू का, हम आधा आधा बता रहे हैं आपको, क्योंकि हम आपको डायरेक्ट बताएंगे तो आपसे छोटी बड़ी हो सकती है। लेकिन अगर आप इस तरीके से लगाएंगे और अपनी आर्म होल से डेढ़ इंच ज़्यादा लेके करेंगे कटिंग तो कभी भी कम ज़्यादा नहीं होगी। तो दूसरी साइड से सेम ऐसे ही रख के और इसको भी लगाएंगे हम। तो देखिए यहाँ से हम ऐसे ही लगा रहे हैं और हमें कमेंट करके बताइएगा कि अभी आपको क्या सीखना है, क्योंकि हम सोच रहे हैं कि अभी हम आपको बेल्ट वाला ब्लाउज़ सिखाएं, क्योंकि उसकी काफ़ी कमेंट आ रही हैं, और बॉडी का मेजरमेंट बताएं कि बॉडी का मेजरमेंट कैसे लेते हैं, और आई हुक बटन, मतलब अभी तो बहुत सारी छोटी-छोटी चीज़ें हैं। तो देखिए ये हमारी ये दूसरा हिस्सा है, तो आप देख सकते हैं कि बाजू हमारी एकदम बराबर है और आपको कुछ भी नहीं करना है। तो देखिए ये एकदम बराबर आई है, आप देख सकते हैं।
आपको भी सेम ऐसे ही बाजू लगानी है। और जो सिलाई है देखिए मैं आपको ये सबसे मेन होती है इसमें कि जो आपकी सिलाई है वो एक ही डायरेक्शन में होनी चाहिए, ना ही कहीं से कम ना ही कहीं से ज़्यादा। तो मैं आपको सिलाई दिखाती हूँ कि एकदम बराबर है ये हर तरह तरफ से। तो देखिए हमने ये बाजू को लगा लिया, दोनों फ्रंट पार्ट आमने सामने है, आपको दिख रहे होंगे। ये चीज़ आप ध्यान में रख लेंगी आज ही तो कभी भी आपकी बाजू में झोल नहीं आएगा, ये सबसे मेन चीज़ होती है। और कंधा क्यों गिरता है उसका रीज़न भी हमने आपको बताया है कि जो इसकी सिलाई होती है मुड्ढे की वो एकदम बराबर होनी चाहिए। अभी देखिए हम अपनी बाजू को तैयार करेंगे। तो ये हमने पट्टी ले ली है, इसकी चौड़ाई हमने डेढ़ इंच ली है। अब इस पट्टी को ऐसे मोड़ के और उल्टी साइड से रख रहे हैं, ध्यान रखें ये हमारे कपड़े की उल्टी साइड है। अब उल्टी साइड से रख के ऐसे सिलाई लगाएंगे, क्योंकि हम इसमें भी जैसे हमने गले में ये पट्टी लगाई है, हम अपनी बाजू में भी लगाना चाहते हैं और नीचे बॉटम की भी अपनी कुर्ती की भी हम लंबाई बढ़ा के दिखाएंगे। ये कुर्ती बहुत प्यारी आएगी बनने के बाद में, ये कॉटन की कुर्ती है। तो यहाँ से देखिए हम पूरा इसको ऐसे लगा रहे हैं और फिर सीधी साइड को पलटेंगे। देखिए एक रीज़न और है हमारा कंधे गिरने का, वो भी हम आपको ज़रूर सिखाएंगे। देखिए अभी सीधी साइड को हमने पलट दिया, इस पट्टी को सिलाई लगा देंगे इसके ऊपर। दूसरी बाजू में हम ऐसे ही लगाएंगे जैसे इसमें लगा रहे हैं। तो वो रीज़न भी हम आपको ज़रूर बताएंगे। जो बहुत सारी छोटी-छोटी चीज़ें हैं वो हम आपको हर चीज़ सिखाएंगे। तो दूसरी बाजू को लगा लिया है हमने, सिल लिया है। अब इसको भी ऐसे सिलेंगे। तो देखिए दोनों पे हमने बहुत ही फिनिशिंग के साथ ये पट्टियाँ लगा ली हैं। आप देख सकते हैं चौड़ाई एकदम बराबर है। अभी हम आपको बताएंगे कि हमें जैसे इसकी लंबाई पाँच इंच या साढ़े चार इंच बढ़ानी है, तो ये हमारा बच गया था कुर्ती में से कपड़ा, क्योंकि एक तो ये कॉटन की कुर्ती है, धुलने के बाद ये ऊंची होगी और कपड़ा इतना ही था। तो हमें देखिए जैसे हमारा पाँच इंच है तो उसमें मान लीजिए हमारा आधा आधा इंच भी जाएगा सिलाई में, तो हमारा चार इंच की ये हमारी जो पट्टी है तैयार है, यानी कि चार इंच हमारे कपड़े की हाइट बढ़ जाएगी। अभी हम सेम करेंगे, अपने कपड़े को उल्टा रखेंगे और डेढ़ इंच इस कपड़े की चौड़ाई है जितनी हमने अभी ली थी। देखिए ये कपड़े की उल्टी साइड है, आपको कपड़े की उल्टी साइड को इस पट्टी को ऐसे डबल फोल्ड करके रखना है दोनों साइड को, और फिर इसे सिल देना है। ये देखिए जैसे हमने अभी बाजू पे लगाई थी, गले पे लगाई थी, लेकिन ये ध्यान रखें कि ये हमारी सीधी पट्टी है, मतलब इनको हमने सीधा कट किया है, सिर्फ हमने तिरछी पट्टियाँ गले में यूज की हैं। हमने ना ही बाजू में हमने तिरछी पट्टी लगाई है, ना ही हमने इस बॉटम में लगाई है, सिर्फ गले में आपको लगानी है। अभी हम क्या करेंगे, अभी हमने इसको कर लिया है सीधा और यहाँ से और यहाँ तक एक सिलाई लगा देंगे इसमें। तो देखिए ये हमने सिलाई लगा दी सीधी साइड को। अब इसको भी ऐसे ही मोड़ेंगे और बैक पार्ट के लिए भी हम ऐसा ही एक और पैटर्न बनाएंगे। तो देखिए इस तरीके से रखा जाएगा। अभी हम क्या करेंगे कि अभी हम कुर्ती को रखेंगे। तो देखिए ये कुर्ती की सीधी साइड है। अब हमें सिलना कहाँ पे है वो चीज़ भी मैं आपको बताती हूँ। तो ये हमें आधा आधा इंच के हिसाब से सिलना है।
ये देखिए, यहाँ से रख के और हमें इस पट्टी को ऐसे रख देना है इसके ऊपर और किनारी पे सिलाई चलानी है। ये देखिए, बिल्कुल किनारी के ऊपर। आपकी सिलाई टेढ़ी नहीं होनी चाहिए, एकदम बहुत ही फिनिशिंग के साथ आपको ये काम करना है जैसे कि हम कर रहे हैं। अगर आप प्यार से और फिनिशिंग के साथ सिलाई सीखोगी तो आप बहुत अच्छी सिलाई बहुत जल्दी सीख जाओगी। तो आप घर पे प्रैक्टिस करते हो, आप ये चीज़ नहीं हमें लिख के बताते हो कि आपने घर पे प्रैक्टिस की कि नहीं की। तो प्लीज़ हमें ये बताइए कि आपने क्या सीखा है अभी तक जो हमने सिखाया है। तो आप बताया करें हमें कमेंट करके, हमें अच्छा लगता है पढ़ के, चलो आप सीख रहे हो। तो देखिए जो एक्स्ट्रा है उसको कट कर देते हैं। अभी हम क्या करेंगे कि दूसरे पार्ट पे भी ऐसे ही लगा लेंगे। तो देखिए लगने के बाद में कुछ इस तरीके से दिखाई दे रही है ये पट्टी हमारी, बहुत ही प्यारा सा लुक दे रही है। तो देखिए अभी कर लेते हैं इसकी फिटिंग। कल वैसे हमने आपको बताई थी इसकी फिटिंग करनी, तो आप देख सकते हैं, लेकिन अभी हम आपको फिर से सिखा रहे हैं। देखिए कल हमने, अगर आपने कल की वीडियो नहीं देखी है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जिसमें हमने पूरी कुर्ती की कटिंग और फिटिंग बताई है, लेकिन हम आपको फिर से बता रहे हैं। जैसे कि हमें ये छत्तीस इंच की कुर्ती बना के तैयार करनी है। अब छत्तीस को हम दो से डिवाइड करेंगे तो हमारा आता है अठारह इंच, तो हम यहाँ पे अठारह इंच पे छाती के लिए निशान लगा लेते हैं। अब कमर है सत्ताईस, अब सत्ताईस को भी दो से डिवाइड करेंगे तो हमारा आता है चौदह इंच, तो हम यहाँ से चौदह इंच पे निशान लगा लेंगे इस तरीके से ऐसे। अभी हमारी हिप भी छत्तीस हैं, तो यहाँ से और यहाँ तक हमें तेरह इंच तक रखने हैं अपने हिप। और देखिए कमेंट आई थी कि हिप की साइज़ है वो कैसे लेनी है, मतलब ये आठ इंच से ज़्यादा बढ़ाना है क्या। तो देखिए हाइट के ऊपर होता है, अगर आप स्लिट ज़्यादा ऊंची पहनती हैं तो आप बारह पे तेरह पे रख सकती हैं। अगर आपकी कुर्ती की लंबाई कुछ ज़्यादा ही है तो आप इसे बीस तक या फिर सत्रह तक रख सकती हैं। अब दोनों को हमें इस तरीके से शेप दे देनी है। ये देखिए यहाँ से थोड़ा सा कम करेंगे गोलाई को, और सेम बाजू पे, बाजू की जो हमारी फिटिंग की सिलाई लगेगी वो छः इंच पे लगेगी, और एक्स्ट्रा जो हमारा कपड़ा है वो भी हमारा डेढ़ डेढ़ इंच मार्जिन है इसमें। तो देखिए हमने ये कर दिया है। अब यहाँ से आपकी जितनी भी बाजू है, आप कोई पुरानी कुर्ती ले लीजिए और उसका देख लीजिए मेजरमेंट। तो हमको सेम दूसरी बाजू में करना है, और हम आपको कुर्ती से कुर्ती की कटिंग भी, कुर्ती से कुर्ती की फिटिंग कैसे करते हैं वो भी बताएंगे, लेकिन आप हमें कमेंट करके ही नहीं बताते हो कि हम बताएं कि नहीं बताएं, इसीलिए हमने आपको डायरेक्ट नाप बताया है। तो प्लीज़ कमेंट करके बताया करें। इतना कपड़ा हमारा फोल्ड हो जाएगा स्लिट के लिए, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे, अभी कर लेते हैं इसकी फिटिंग। तो फिटिंग के लिए बाजू से ही शुरू करेंगे हम। तो देखिए इसको हम इस तरीके से रखेंगे और यहाँ से, तो देखिए यहाँ से हम इस तरीके से इसकी फिटिंग करते हुए ला रहे हैं।
जो हमने निशान लगाया है प्रॉपर हमें उसी पर देखिए ये दोनों आर्म होल की सिलाई आपस में मिलनी चाहिए, ये कभी भी छोटी बड़ी नहीं होनी चाहिए आपकी, वरना जो आपकी कुर्ती है वो भी नीचे से छोटी बड़ी होगी। अब ये चीज़ें आपकी, ये सिलाई कपड़ा भी एकदम बराबर होना चाहिए। तो बस ये छोटी छोटी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है, बाकी और कोई इसमें इतना बड़ा वो नहीं है। बस ये चीज़ ध्यान रखेंगी तो आप बहुत जल्दी कुर्ती ब्लाउज हर चीज़ सीख जाएंगी। अभी देखिए इससे नीचे हमारी जो चाक हैं वो खुले रहेंगे, इसको चाक भी बोलते हैं, स्लिट भी बोलते हैं। अब हम सिलाई को ऊपर की साइड घुमाएंगे, क्योंकि इससे आगे अगर हम सिलाई को नहीं घुमाएंगे तो हमारे जो चाक का मुंह है वो खुल जाएगा, धागे निकलेंगे। तो सिलाई को ऊपर की साइड ज़रूर घुमा दें एंड करते टाइम। अब दूसरी साइड फिटिंग करते ला रहे हैं सेम। तो देखिए इसको भी हमें सेम ही करना है अच्छे से। कपड़ा आपका दोनों तरफ से बराबर होना चाहिए, निशान बराबर होना चाहिए, वरना आपकी कुर्ती छोटी बड़ी हो जाएगी, टेढ़ी हो जाएगी। जैसे कि कमेंट आती है कि कुर्ती टेढ़ी हो जाती है, वो यही रीज़न होता है कि एक तो आपका जो फिटिंग का निशान है वो सही नहीं लगता है, या फिर आप क्या करते हो कि एक साइड से ज़्यादा दबा देते हो, एक साइड से कम दबा देते हो। तो हमारा दोनों साइड से बराबर है, आप देख सकती हैं। अब कर लेते हैं इसके जो चाक हैं उनको फोल्ड। तो कैसे फोल्ड करना है, तो सबसे पहले देखिए आप इस तरीके से रख लीजिए कुर्ती को और ऐसे पकड़ के पहले आप फर्स्ट चाक ऐसे ही फोल्ड कर लीजिए, बाकी का हम आपको अच्छे से सिखाएंगे। तो देखिए यहाँ से अब हम इसको करीबन डेढ़ डेढ़ इंच के बराबर मोड़ रहे हैं। ये देखिए डेढ़ डेढ़ इंच के बराबर मोड़ते हुए ला रहे हैं और इसे बहुत ही फिनिशिंग के साथ यहाँ से आपको ये चाक फोल्ड करने हैं, कहीं पे भी कोई झोल नहीं आना चाहिए। तो हमें उम्मीद है कि आपको समझ में आ रहा है। तो प्लीज़ बस कमेंट करके और लाइक कर दीजिए करें अगर आपको समझ में आ रहा है, आप कितना सीख रहे हो, आपने घर पे प्रैक्टिस की है कि नहीं की है, तो बस यही चीज़ हमें बता दिया करो। और यहाँ से देखिए हम इसको पूरा अच्छे से फोल्ड करेंगे। तो देखिए यहाँ से आपको अभी थोड़ा सा ऊपर सिलाई चला के और धागे को यहीं से कट करना है। जब दूसरी साइड से हम इसे मोड़ेंगे तब बताएंगे कि यहाँ की फिनिशिंग कैसे देते हैं। अभी हम पहले कुर्ती को एक बार देख लेते हैं। तो देखिए फर्स्ट हमने ऐसे ही मोड़ लिया, अब हम दूसरा मोड़ेंगे तो पहले नाप लेंगे उस साइड से दोनों। अब आपको दिख रहा है कि इतना कपड़ा हमारा बराबर, मतलब इतना कपड़ा एक्स्ट्रा है, तो इसका मतलब ये कपड़ा अंदर जाएगा। बस ये निशान भी हमने वैसे लगाया हुआ है, लेकिन फिर भी हम आपको ऐसे सिखा रहे हैं। तो देखिए सेम जितना कपड़ा हमारा एक्स्ट्रा जा रहा है उतने को अगर आप देखिए पहली बार कर रही हैं तो भले ही आप सुई से कच्चा कर लीजिए या फिर पिन लगा लीजिए। वो पिन काफ़ी सस्ती आती हैं, ऑल पिन बोलते हैं उनको, पंद्रह रुपये का एक पैकेट आता है। और देखिए यहाँ से अब इसको हम ऐसे घुमा के और अच्छे से शेप देंगे, इसकी गोलाई कर देंगे।
यहाँ से एक दो बार सिलाई चला के और इस धागों को कट कर देंगे हम। तो आप देख सकती हैं कि बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारी ये जो चाक है वो मुड़ गए हैं। अभी हमने देखिए दो साइड से मोड़ लिए हैं, आप देख सकती हैं। अभी हम देखते हैं कि अब हमारा इतना कपड़ा अभी बराबर ही है। अब हम तीसरी स्लिट को मोड़ लेते हैं। आप नाप नाप के स्लिट मोड़ेंगी तो आपको कभी भी दिक्कत नहीं आएगी, ना ही आपका चाक कभी भी छोटा बड़ा होगा। आपको मतलब आप ऐसा लग, जब आप पहली बार ये छोटी छोटी चीज़ें ध्यान में रख लोगे तो आप बिल्कुल प्रोफेशनल तरीके से सिलाई करना सीख जाओगे। आपको बिल्कुल भी कोई ये नहीं कह सकता कि ये मतलब किसी सीख तर ने सिली है ये कुर्ती। तो देखिए थोड़ी सी मेहनत करनी है, थोड़ा सा दिमाग लगाना है, दोनों चाक उधर से बराबर। अब आपको दिख रहा है इतना कपड़ा एक्स्ट्रा है, या तो आप चौक से निशान लगा लीजिए इस तरीके से, और या फिर आप ये देखिए हमने चौक से भी लगा लिया है, और या फिर आप कपड़े को ऐसे अंदर की साइड ऐसे मोड़ के ऐसे। तो अब आपको दिख रहा है कि स्लिट अब एकदम बराबर ही आएंगी क्योंकि हमने नाप नाप के मोड़ी हैं। और जो इसका नीचे का बॉटम है कुर्ती का, उस पर हमने पहले ही पट्टी लगा दी है। अगर उसको भी मोड़ना चाहती हैं तो वो भी हम आपको सिखा देंगे कि उसको, वो वैसे बहुत सिंपल है, इसे मोड़ने के बाद उसको मोड़ देते हैं। तो देखिए यहाँ से हम इसमें लास्ट फिनिशिंग दे लेते हैं। अब यहाँ से भी इसको ऐसे ही करेंगे जैसे हमने दूसरे चाक में किया था। अभी देखिए हमने ये दोनों साइड से इस तरीके से चाक को कर लिया। आप देख सकती हैं कि ये चारों चाक हमारे बराबर हैं, ना ही कोई छोटा है ना ही बड़ा है। अभी हम क्या करेंगे कि अब इसका लुक दिखाते हैं कि किस तरीके से आया है। कपड़ा इसमें बहुत सारा है, तो देखिए आपको यहाँ पे दिक्कत आती है ना। और देखिए ये कॉटन की कुर्ती है, धुलने के बाद अब ये थोड़ी सी मतलब टाइट होगी, तो इसीलिए हमने हल्का सा लूज़ ही रखा है। तो यहाँ पे आपको कब बहुत दिक्कत आती है, तो आप देख सकती हैं कि यहाँ पे एक भी झोल वगैरह कुछ नहीं है, बहुत ही फिनिश। ये गला आप देख सकती हैं एकदम कतई गर्दन के साथ ही बैठा है और यहाँ की सिलाई एकदम बराबर है। तो आप देख सकती हैं इसे मैं आपको पूरा दिखाती हूँ कि लंबाई बढ़ने के बाद में कैसी लग रही है कुर्ती। मुझे उम्मीद है कि आपको मेरा आइडिया अच्छा लगा होगा। अगर आपको मेरा ये आइडिया अच्छा लगा है, कुर्ती की सिलाई आपको अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिएगा। लाइक करने में बिल्कुल भी कंजूसी मत करना। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।